टाटा स्टील यूरोप में करीब तीन हजार कर्मचारियों की छंटनी करने वाला है। जी हाँ, कंपनी ने एक बयान दिया है, उसके अनुसार योजना छंटनी के जरिए पारिश्रमिक लागत में कमी लाने की की है। उन्होंने कहा कि दो तिहाई छंटनी कार्यालयों में पदस्थ कर्मचारियों की होगी और इसमें सर्वाधिक लोग नीदरलैंड इकाई के हो सकते हैं। और टाटा स्टील ने यह भी कहा कि बाजार की गंभीर चुनौतियों के बीच परिचालन को बचाए रखना तथा शून्य कार्बन उत्सर्जन के साथ इस्पात उत्पाद की दिशा में इनोवेशन को तेज करने के लिए बदलाव ज़रूरी हो गए हैं। टाटा स्टील के सीईओ की माने तो उन्होंने कहा कि आज हम आर्थिक रूप से मजबूत और टिकाऊ यूरोपीय व्यवसाय बनाने की दिशा में महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर प्रकाश डाल रहे हैं। उन्होंने कहा कि बेहतर सहयोग और निर्णय लेने में सक्षम बनने के लिए हम एक साथ काम करने की योजना बनाते हैं। ये हमें अभूतपूर्व गंभीर बाजार स्थितियों के सामने आत्मनिर्भर और सकारात्मक बनने में मदद करेगा। भारत में रोजगार के मोर्चे पर हालत काफ़ी ख़राब बताए जा रहे हैं। वाहनों की बिक्री में अधिक गिरावट आने के बाद त्योहारी मौसम में थोड़ा सुधार देखने को मिला, लेकिन ढलाई पर इस उद्योग का कोई सकारात्मक असर नहीं पड़ा है। और अब ये बताया जा रहा है कि टाटा कर्मचारियों की छंटनी कर सकता है और भारी भरकम कटौती की नौबत भी आ सकती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.